आई होप आप सबी अच्छे होंगे प्यारे बच्छो आज हम करेंगे कक्षा 5 के हिंदी के एटिकेट अभ्यास पुस्तिका के पार्ट 6 को इस पार्ट का नाम है बच्छो पन्ना का त्याग बिल्कुल भी देर ना करते होगे बच्छो चलते हैं प्रेश्ण उत्रों की मां का क्या नाम था उनका नाम था बच्छो पन्ना ठीक है जो प्रेश्ण का मांग 2 है वो है तलवार सब्द की समान तोक वाला सब्द लिखिए तो तलवार सब्द जैसा मिलता जुलता हमें एक सब्द लिखना है वो हो जाएगा ललकार जै एकदम ऐसा लगता है जैसे तल दवार बोला जा रहा हूँ ठीक है एकदम मिलता जुलता सब्द है अब चलते हैं आगले प्रेश्ण का मांग तीन है बच्चो वनवीर किसे मानना चाहता था तो वनवीर उदे सिंग को मानना चाहता था जो राजकुमार उदे सिंग थे उन्हें मानना चाहता था बच्चो प से पन्ना ने ओदे सिंह की रक्षा कीई तो आप इस परश्ण करमा máंग 5 को ये है स्वामी भक्ती से क्या अभी प्राय है तो स्वामी भक्ती कहते हैं बच्चो जब कोई सेवक अपने मालिक की सेवा करता है तो उसे हम स्वामी भक्ती कहते हैं तो इस प्रेश्म का उत्तर हम इस तरीके से लिख सकते हैं स्वामी भक्ती से अभी प्राय अपने मालिक की सेवा करना है ठीक है अब चलते हैं अगे इस पार का जो प्रेशन के मांग 6 है बच्चों वो है निमले की सब्दों के दो-दो परियावची लिखिए तो सबसे पहले हम अंबर का परियावची देख लेते हैं अंबर का एक पहला परियावची आकास दूसरा है नब दूसरे नंबर पर है सूरज, सूरज का पहला परियावची है सूर्य और दूसरा है रभी तीसरे सब्द है सिंग, इसका पहला परियावची है सेर और दूसरा है वनराज और चोथा सब्द है हमारा आक, आक को हम नेत्र और चछु भी कहते हैं इसका पहला परेवाची हो जाएगा नेत्रों दूसरा है चछू जो प्रेशन के मांग साथ है वो है यदि आप पन्ना के इस्थान पर होते तो ओदेर की रक्षा के लिए क्या करते हैं तो यहां पर हम जो आप इस प्रेशन का उत्तर देख सकते हैं इस तरीके से आपको इस प हार कर दिया मतलब यह पन्ना ने एक युक्ति लगा लगाई थी बच्चो के मैं ओदे सिंग की रक्षा कैसे कर सकती हूं तो उन्होंने अपने पुत्र को चंदन को ओदे सिंग की सहियां पर लिटाल दिया जिससे जो बनवीर उसे मारने के लिए आए तो वो उसे चंदन को समझकर उसको मारे और जो कराजकुमार सिंग वो बच जां ठीकि और फिर उंहोंने उदो कीरत व से सामाल लाने ले जाने वाला की रत हो उसकी डोकरी में छुपाकर उदेgg को महल से बाहर लिका दिया तो यह एक युक्ति लगाई थी अब आगे देख लेते हैं इस प्रेश से लिए चाहिए हमें अपने प्राणों की नियोचizza वर ही कियो ना करना पड़ता हुआ ठीक है तो हम अगर उपन्हा की 자गह होती हैं तो हम भी उद्यासत elite Mohammad की ऑ कि रक्ष्या करते किसे सर्षी करके चाहिए हमें उसके लिए अपने अपने प्राण ngày कि यो त्यागना पड़ते हैं तो इस तरीके से आप यह प्रस्ण करमांग साथ को तर लेख सकते हैं अब बच्छों यह आगे मुल्यंकन पांस दिया है यहां पर हम प्रस्ण करमांग एक को देखेंगे यह बुल रहा है दोना और पतल के बीच में किसको चुपाया गया था तो दोन पतल के बीच में ओदेख सींग को चुपाया गया था जब पन्ना ने कीरत की टोक्री में दोना और पतल के नीचे छुपार कर महल से ओदेख सींग को बहार लेका लिए था ठीक है बच्छों आप चलते हैं आगले प्रस्शन की आप प्रस्ण का बांग दो है बच्छों वह पन्ना की category में आते हैं और प्रस्ट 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 मतलब page जो अपने copy किताब के page होते हैं उन्हेंज भी हम पन्ना बोलते हैं वच्छो रक्त रक्त को खून और लहू भी बोलते हैं काल का मीनिस होता है समय और काल ठीक है यह दोने ही मीनिंग काल के हैं तो इस तरीके से आप यह प्रेश्व कर मांगथ 2 ही पूर्ण करके हैं प्रेशन का बांग तीन है वग्छो आप पन्ना कीरत बनवीर में से कौना पात्र बनना चाहेंगे बच्चे तक को सहीद कर दिया उदे सिंग के लिए ठीक है इसलिए मुझे सबसे अच्छा केरेक्टर या फिर पात्र पन्ना का लगा तो इस प्रश्चन का उत्तर आप इस तरीके से लिख सकते हैं बच्चो हम पन्ना कीरत वनवीर में से पन्ना बनना चाहेंगी क्योंकि पन्ना ने सौमी भक्ती में स्वयम के पोत्र का त्याक दे कर कुवर ओदे सिंग को बचाया है ये कार उसकी करतब निष्ठा को प्रदर्शित करता है जिससे हम प्रभावित हुए ठीक है ये वीडियो भी हमारी कंप्लीट होती है यदि आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी है तो बच्चो वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर देजे आप से मिलते हैं अपनी अगली वीडियो